हेलो फ्रेंड्स केसे हो आप आशा करता हूं अच्छे ही हो गए फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे हर्बल लाइफ नूट्रेशन की एक्टिवेटेट फाइबर टेबलेट के बारे में से पहले फ्रेंड्स अब यह जाने हैं कि फाइबर क्या चीज्ज और इसकी कमी से होता क्या क्या है सबसे पहले तो आप यह समझ लीजे, फाइबर एक बहुत ही इंपोर्टेंट न्यूट्रेंट है, फाइबर एक कार्बोहेड्रेट की तरह है, इसमें न्यूट्रेंस तो बहुत कम होता है, पर यह बहुत ज़्यादा ज़रुरी हमारे डाजेशन सिस्टम के लिए, हमारी हेल् जाएबर 25 गराम चाहिए हमें हर रोज, कहां से मिलना चाहिए हमारे खाने से, जैसे आप सब लोग जानते हैं, अब हमारे खाना उतना प्योर नहीं रहा है, साइज, केमिकल, बहुत सारी चीज़े आ गई है, कारण फाइबर भी हमारे खाने से कम होता जा रहा है, दूसरा क चीज़े मेदे से बनी होती है, अल्रेडी फाइबर की बहुत कम होती है, अगर हम फाइबर पूरा लेते हैं, तो हमें बार बार भार भूख नहीं लगती है, फाइबर दो तरीके के होते हैं, कौन से कौन से सॉल्यूबल फाइबर और एक इन्सॉल्यूबल फाइबर, यह वो हमारी बोडी में गूल जाता है इसके फाइद है बहुत है यह हमारी बोडी में ब्लड शुगर और कोलेस्टरोन को कम करने में मदद करता है जो लोग डाइबिटिक है उनके लिए फाइबर का बहुत इंपोर्टेंट है उनकी लाइफ में 25 ग्राम अकोडिंग टू साइंस हम रोज ले सकते हैं 40 परसेंट तक फाइबर को कंज्यूम किया जा सकता है एंड इन सुल्वन जो फाइबर है वो हमारी बोडी से एक्स्ट्रा कच्रा लिकालने में हमारी मदद करता है एक्स्ट्रा कैसे जैसे जैसे कि हम नहाते हैं नहाकर बोडी को साफ करते हैं और फ्रे इस खुद्रत ने हमें बना कर दिये उन चीजों को हम इगनॉर कर रहे हैं फाइबर हमें बहुत सारी चीजों से मिलता है अटे के चोकर में फाइबर होता है मगर हम उसे छान करके अलग लिखा देते हैं फ्रोट्स एंड वेजटेवल से हमें फाइबर मिलता है इस्पेशली जो ग्रीन एपल होता है उसमें बहुत अच्छा फाइबर होता है क्योंकि बड़े सारे पेस्टिसाइज केमिकल यूज होते हैं तो वहां से फाइबर कमी हो रही है मैं आपको एक एडवाइज ज़रू दूआ फूट्स को खरीदने के बाद 5 मिनिट तक पानी में बेकिंग जोड़ा डाल कर भीग होकर रखें क्योंकि एक्स्टा जो भी केमिकल है वो फूट्स और वेजिटेरियंस में से निकल जाएगा चिससे वह आपको बोड़ी का इफेक्ट भी नहीं करेगा और फ्रेश फूट्स और वेजिटेबल्स खा सकेंगें उसके लावा फाइबर पा चीजों में फाइबर होता है तो फाइबर के बहुत फाइद है जैसे मैंने आपको बताया तर आप फाइबर नहीं लेते हैं पूरा आपकी डाइड में फाइबर की कमी है आप नोटिस करेंगे कॉंड आप नोटिस करेंगे कॉंस्टिपेशन शुरू होन लग जाता है आप पैट साफ नहीं रहेगा पैट साफ नहीं रहता है लोगों का फूल है सिस्टम दिसटब रहता है झ्यतों रिखे स्侮ूत अरता है inds आयृत से मैं नलगता है काम करने के साफ में आज पैट साफ रहेगा तो आपको आप खुछ भी रहेंगे और आपका मन भी करेगा काम करने का अब हम बात करते हैं आप फाइबर कहां से कंप्लीट कर सकते हैं नेचुरल सॉर्सेस तो मैंने आपको बता हैं पर आप नहीं सकते हैं कि बोड़ी में किता फाइबर जा रहा है तो मैं अपना फाइबर कंप्लीट करने के लिए यूज करता हूँ अब लाइफ नुट्रेशन का एक्टिवेटेट फाइबर टेबलेट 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 फॉर्म में है इसमें 90 टेबलेट डाली गई है होती अमेजिंग नुट्रेशन है 25 से 30 ग्राम फाइबर इन तीन टेबलेट को खाने से हमार शरीर को मिलता है जब आप एक्टिवेटेट फाइबर खा रहे हो फिलिंग ओ फुलनेस रहती है आपको भूख नहीं लगती है बार बार काफि लंबे टाइम तक आपकी बोड़ी में बना रहता है आपको वेट लोस करने में हेल्प करता है एक्स्ट्र जो ओईल है आपकी बोड़ी में उसको निकालने में मज़द करता है इन फाइबर जैसा मैंने आपको अल्रेड़ी बताया कि वे डाइबिडिस वालो भी चाह जब आप फाइबर यूज करते हो तो आपकी बोड़ी को आदा घंटा लगता है एक्टिवेटेट फाइबर को यूज करने से पहले आदा घंटा पहले टेबलेट लेनी पड़ती है यह आदे घंटे में जाकर आपके बोड़ी में फूल जाएगा पेट बरा बरा फिल होगा एक्स्टा केलरीज को एक्जोब करेगा से आपका एक्स्टा इंजूरोज और एक्स्टा वेट लोस होने में मदद करता है यह बहुत ही अमेजिंग न्यूट्रेशन है जो आप अपनी फैमिली में किसी को भी दे सकते हो जो उनको हैपी और हेल्दी रखता है तो तीन टेब करें और वीडियो के नोटिफिकेशन बेल को दबाना ना भूले इससे आना वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके तो धन्यवाद दोस्तों